अस्सलाम वालेकुम। आज हमारा जो टॉपिक है Gaseous exchange में वो है, पहले हमने जो पिछला टॉपिक डिस्कस किया था वो प्लांट्स में किया था और अब हमने डिस्कस करना है humans में कि Gaseous exchange humans में कैसे होती है। बेसिकली जो humans और बहुत सारे अदर एनिमल्स, higher animals, वो जो अपनी Gaseous exchange है किसी भी सिस्टम के थ्रू करते हैं और वो सिस्टम कौन सा, रेस्पिरेटरी सिस्टम है। बेसिकली रेस्पिरेटरी सिस्टम में दो पार्ट्स आते हैं, इसको डिवाइड किया गया है दो पार्ट्स में, जिसका पहला, पहला नेम है एयर पैसेज वे, ठीक है, और दूसरा है लंग्स, ठीक है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं एयर पैसेज वे क्या होता है। बेसिकली एयर पैसेज वे बहुत सारे पार्ट्स पे कंसिस्ट होता है, जिसमें से एयर जो है वो, अ, लंग्स, लंग्स में एंटर होती है और Gaseous exchange के बाद वो चली जाती है, निकल जाती है, यानी कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज हो जाती है, ठीक है। ये जो पैसेज होता है ये बहुत सारे फॉलोइंग पार्ट्स पे कंसिस्ट होता है। तो सबसे पहले है नेज़ल कैविटी, तो ये आप लोग को नेज़ल कैविटी नज़र आ रही होगी, ठीक है। अब ये नेज़ल कैविटी का पर्पस क्या है, बेसिकली ये ओपन होती है आउटसाइड, बाहर की तरफ एक ओपनिंग होती है जिसको हम नॉस्ट्रिल्स का नाम देते हैं, और ये इसके हैं नॉस्ट्रिल्स, ठीक है।
Involvement of the Data also influenced by Pakistan South and Darfur
आप लोग अपने नोज से भी पता चल रहा होगा कि ये हमारे नॉस्ट्रिल्स हैं।
and
ये जो नेज़ल कैविटी है ये दो पोर्शन में डिवाइड होती है बाय वॉल्स, ठीक है। हमारे ये जो नॉस्ट्रिल्स होते हैं ये इनके दरमियान में एक वॉल होती है, ठीक है। इससे ये क्या होती है, डिवाइड की होती है। जो हर पोर्शन होता है उसमें जो होते हैं फाइन हेयर्स होते हैं और म्यूकस होता है, यानी चिपचिपा मवाद होता है।
To the liver pancreas to
बेसिकली जब एयर एंटर होती है और उसके साथ बहुत सारे डस्ट पार्टिकल, वो जो डस्ट पार्टिकल होते हैं वो म्यूकस के साथ अटैच हो जाते हैं, या फाइन हेयर्स के साथ अटैच हो जाते हैं, और जो एयर है वो फिल्टर होकर अंदर जाती है, ठीक है।
Destruction of the stomach
म्यूस-, म्यूकस जो है इसका पर्पस यही नहीं कि इसने मतलब डस्ट पार्टिकल को करना होता है, इसका पर्पस ये है कि हमारी जो इनकमिंग एयर होती है इसको गर्म करता है, वार्म करता है, और जो की and keep its temperature, और इसका जो टेम्परेचर होता है वो हमारी बॉडी के इक्वल करता है, ठीक है।
changes the performing to the administration of demanded and by larger Value
ये बात हो गई हमारे पास नेज़ल कैविटी की।
And given by the Gujarat Technology Pakistan Education that this technology shall not the chapters technology Pakistan foundation that this technology should not be used to be uh,
उसके बाद आ जाती है फेरेंक्स। बेसिकली फेरेंक्स का क्या पर्पस है, जो फेरेंक्स होती है ना, ये आप लोग को इधर नज़र, एक मिनट में बताती हूँ आप लोग को। ये जो पोर्शन है, ये वाला पोर्शन, ये है फेरेंक्स हमारी। बेसिकली ये फेरेंक्स क्या काम करती है, ये जो नेज़ल कैविटी है ना आगे ओपन होती है फेरेंक्स में, ठीक है।
In which of the in Pakistan charge quality of for the
ये जैसे देखें ये वाली नेज़ल कैविटी थी कि ये आगे ओपन हो रही है फेरेंक्स में, ये फेरेंक्स के अंदर ओपन हुई स्मॉल ओपनिंग के साथ, जिसको हमने इंटरनल नॉस्ट्रिल्स का नेम दे दिया, ठीक है।
Southeast performed by the foreign of this emphasizing to Pakistan border for the to Pakistan soldiers border to Pakistan commerce and which relationship between Saudi and Pakistan are the are based on brotherhood because the holy place of Muslim in Saudi Arabia.
पहले हम नॉस्ट्रिल्स पढ़े हैं ना, तो अब हमने इंटरनल नॉस्ट्रिल्स का नाम दिया। ये फेरेंक्स है, ये एक मस्कुलर पैसेज है। मस्कुलर होता है जो फैलने और सुकड़ने, यानी ये कॉन्ट्रैक्शन भी करता हो और रिलैक्सेशन करने की एबिलिटी रखता हो, और ये बेसिकली फूड और एयर के लिए होता है, ठीक है। ये बाद में फिर एक्सटेंड करता है और ये एसोफेगस तक जाता है, ठीक है।
However, people are going to perform Hajj foreign policy of
ये सीधी आगे एसोफेगस की मतलब नाली आ रही है, ट्रैकिया लाइक अ ट्रैकिया हम समझ सकते हैं, ठीक है। एसोफेगस और ये लेरेंक्स में आगे एक्सटेंड होता है। जो एयर है वो फेरेंक्स से जाकर लेरेंक्स में जाती है, ठीक है। अब मैं आपको बताती हूँ लेरेंक्स आता है। अब इधर कंसेप्ट आता है ग्लोटिस का और एपिग्लोटिस का। ग्लोटिस जो है, ये आप लोग डायग्राम में देख रहे होंगे, ये ग्लोटिस है, ये एपिग्लोटिस है। ग्लोटिस क्या होती है? ग्लोटिस एक नैरो ओपनिंग होती है जो प्रेजेंट होती है एट the pharynx, pharynx के अबव में प्रेजेंट होती है ये, लेकिन ये जाती कहाँ पे? लेरेंक्स में। इस इस ग्लोटिस के ऊपर आप लोग को एक छोटा सा कैप बना हुआ नजर आ रहा है जिसको हमने एपिग्लोटिस का नाम दिया है। ये basically leave as a guarded cell काम करता है, ये फ्लैप ऑफ टिश्यू होता है, ठीक है। ये हो गई एपिग्लोटिस की बात। अब मैंने क्या फेरेंक्स से फेरेंक्स एक्सटेंड होकर एसोफेगस और लेरेंक्स की तरफ जाए। फेरेंक्स, ये जो फेरेंक्स है मैंने क्या एक्सटेंड करते हैं एसोफेगस में जाएगी और लेरेंक्स में जाएगी। अब मैं आपको बताती हूँ ये लेरेंक्स में कैसे जाएगी। अब ये आप लोग को इधर नज़र आ रहा होगा लेरेंक्स, अभी मैं दिखाती हूँ आप लोग को कहाँ लेरेंक्स नज़र आ रहा होगा। इस डायग्राम में तो नहीं बना हुआ, मैं अभी आप लोग को बताती हूँ कि लेरेंक्स कहाँ है। बेसिकली आप इधर से ले सकते हैं कि ये फेरेंक्स है, इसी के आगे से एसोफेगस और फिर वो आगे लेरेंक्स से जाएगी, लेकिन ये ट्रैकिया निकल आई है तो आप लोग फेरेंक्स के बाद ही लेरेंक्स को कंसीडर कर लें, ठीक है। बेसिकली लेरेंक्स जो है एक बॉक्स होता है, ये कार्टिलेज से बना होता है। कार्टिलेज क्या एक मुड़कनी हड्डी होती है, ये फेरेंक्स के और ट्रैकिया के के मिड में प्रेजेंट होता है, ठीक है। अभी मैंने बताया ये ट्रैकिया है, ये ट्रैकिया है और ये फेरेंक्स है, इसके मिड में प्रेजेंट होगा लेरेंक्स, ठीक है। अब इसको हम वॉइस बॉक्स भी कहते हैं। इसके अंदर फाइब्रस बैंड होते हैं जिसको हम वोकल कॉर्ड्स कहते हैं, ये स्ट्रेच होते हैं आते हैं लेरेंक्स में, ठीक है। वोसिल वोकल कॉर्ड जो होते हैं, अब अब वो ये जो वोकल कॉर्ड्स होते हैं, ये मैंने कहा ना लेरेंक्स ऑफ वॉइस बॉक्स भी कहते हैं। ये जो वोकल कॉर्ड्स होते हैं ये जब मतलब वाइब्रेट करते हैं तो इनमें से एयर पास होती है। जब एयर पास होगी तो वाइब्रेशन जो प्रोड्यूस होगी और जो वाइब्रेशन है वो स्पीच प्रोड्यूस करती है, हमारी आवाज़ प्रोड्यूस। अब लेरेंक्स जो है आगे कंटिन्यू जाता है और ये ट्रैकिया बना देता है, जिसको हमने विंड विंड पाइप भी कहते हैं, ठीक है, यानी पानी की नाली नाली भी कह सकते हैं, या सॉरी पानी की कह रही हूँ, सांस की नाली भी कह सकते हैं, ठीक है। ये जो है ये ट्वेल्व सेंटीमीटर लॉन्ग होती है और ये एसोफेगस के फ्रंट में होती है। ये सी शेप्ड होती है। आप लोग भी इधर अपनी मतलब नेक के नीचे हैंड लगा के तो आप लोग को ना रिंग टाइप नज़र आ रहे होंगे। तो ये सी शेप स्ट्रक्चर्स होते हैं, कार्टिलेजीनियस रिंग्स होते हैं। ये ट्रैकिया की वॉल में पाए जाते हैं। ये रही ट्रैकिया की वॉल में रिंग लाइक स्ट्रक्चर्स पाए जा रहे हैं, ठीक है। ये ट्रैकिया के, अब ये जो कार्टिलेज होता है ये ट्रैकिया को कोलैप्स होने से बचाता है कि ये जब कोलैप्स हो जाए तो फिर इसके अंदर कोई एयर पास नहीं होगी और हमें बिल्कुल भी सांस में बहुत ज़्यादा सफोकेशन होगी, ठीक है। उसके बाद जो ये जो हम on entering the chest cavity, जैसे ही हम चेस्ट कैविटी में एंटर होते हैं जो ट्रैकिया होता है ये आगे जो है डिवाइड कर जाता है, जैसे ब्रोंकाई ब्रोंक्यूल्स ब्रोंकाई में डिवाइड कर जाता है और सिंगुलर को हम ब्रोंकस कहेंगे, ठीक है। अगर एक ही बात करेंगे तो ब्रोंकस, और वैसे ये दोनों क्या है ब्रोंकाई हैं, ठीक है। ये जो ब्रोंकाई ब्रोंकाई है इसके अंदर कार्टिलेजिनियस प्लेट्स होती हैं इनकी वॉल्स में, ठीक है। जो हर ब्रोंकस होती है वो एंटर करती है लंग्स में, अपनी साइड, हर साइड से, जैसे ये वाली ब्रोंकाई इसमें एंटर हो गई, ये वाली ब्रोंकस इसमें एंटर हो गई, ठीक है। और ये लंग्स में एंटर हो जाती है और मज़ीद डिवाइड करती है। अब पहले तो इसमें थोड़ा सा कार्टिलेज कार्टिलेज होता है, अब ये जो है इसमें बहुत ज़्यादा मतलब बहुत ज़्यादा थिन होता है कि इसमें से कार्टिलेज भी बहुत ज़्यादा मतलब रिमूव होने वाला हो, मतलब हो जाता है, ठीक है। इसमें बहुत सारी ट्यूब्स बन जाती हैं, आप लोग को बहुत सारी ट्यूब्स नज़र आ रही होंगी, ठीक है। ये बहुत सारी ट्यूब्स बन जाती हैं, इनको हम ब्रोंक्यूल्स का नाम दिया। ये ब्रोंक्यूल्स है प्रोग्रेसिवली लूज है, ये एक अपने कार्टिलेज को लूज़ कर देता है और ये बहुत सारा नैरो हो जाते हैं क्योंकि इसमें बहुत सारी फाइन ट्यूब्स बन जाती हैं, ठीक है। ये जो आगे ब्रोंक्यूल्स है ये एंड होता है फाइन ट्यूब्स के, जिसको हमने एल्वोलर डक्ट का नाम दिया था। ये एल्वोलर डक्ट पे जहाँ पे ये एंड होगा उसे हम कहेंगे एल्वोलर डक्ट है, एल्वोलर डक्ट, ठीक है। अब ये हर जो है एल्वोलर डक्ट है ये ओपन होगी क्लस्टर ऑफ पाउचेज में, ठीक है, गुच्छों की फॉर्म में होगी, इसको हम एल्वोलाई। अब मैंने इसका स्ट्रक्चर अलग भी बनाया है, ये एल्वोलाई है, ठीक है। इसमें कैपिलरीज होती हैं। ये बेसिकली वो रीजन है जहाँ पे Gaseous exchange होती है। ये रेस्पिरेटरी सरफेस है ह्यूमन का, जहाँ पे Gaseous exchange, जो हर एल्वोलाइस है ये सैक लाइक स्ट्रक्चर होता है, सिंगल लेयर ऑफ एपिथेलिया से बना, सेल से बनाता है। ये आ, मतलब आउटसाइड होता है by the network of capillaries. इसमें एक network of capillaries, capillaries pulmonary artery जो है वो हार्ट से, हार्ट से आती है और क्या लेती है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड लेती है और लंग्स में एंटर हो जाती है। अब ये मैं बता रही हूँ कि गैस एक्सचेंज होती कहाँ कैसे है इसमें, ठीक है, ठीक है। अभी जो ब्रांचेस हैं आगे आर्ट्रियोल्स में बहुत सारी बड़ी छोटी छोटी आर्टरीज आगे आर्ट्रियोल्स में कन्वर्ट हो जाती है, फिर वो जो आर्ट्रियोल्स होती हैं वो फिर then capillaries में कन्वर्ट हो जाती हैं, ठीक है। फिर वो एल्वोलाई को सराउंड करती हैं। ये जो हैं ये सारी क्या हैं, कैपिलरीज मैंने आप लोग को दिखाई हुई है, ठीक है। अब अब क्या होता है जब ये मतलब एल्वोलाई को सराउंड करती हैं, ये ज्वाइन कर, मतलब इकट्ठी हो जाती हैं, वेन्यूल्स बना देती हैं और फिर वेन्यूल्स बना के ये पल्मोनरी वेन बना देती हैं। पल्मोनरी वेन जो है वो ऑक्सीजनेटेड ब्लड लेके हार्ट में चलती, सारी वेन जो हैं वो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है, लेकिन जो पल्मोनरी वेन है वो ऑक्सीजनेटेड ब्लड लेती है। इसी तरह पल्मोनरी आर्टरी जो है, सारी जो आर्टरीज होती हैं वो ऑक्सीजनेटेड ब्लड लेती हैं, लेकिन ये पल्मोनरी आर्टरी जो है ये ये वाहिद आर्टरी है, सिंगल आर्टरी है जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड लेती है, ठीक है। ये है इसका एयर पैसेज वे। अब जो हमारे पास दूसरा पार्ट है, पहले हमने एयर पैसेज वे पढ़ा है, अब हम लंग्स के बारे में पढ़ते हैं, क्योंकि रेस्पिरेटरी दो सिस्टम में दो पार्ट्स आते हैं, लंग्स और एयर पैसेज वे। एयर पैसेज हमने पढ़ लिया और अब हमने लंग्स की बात, अब सबसे पहले हम देखते हैं lung. All the alveoli on one side constitute a lung, ठीक है। इसमें जो है पेयर ऑफ लंग्स होते हैं हमारी थोरेसिक कैविटी में, हमारी चेस्ट कैविटी में, और जो हमारी चेस्ट कैविटी होती है उसमें क्या होते हैं, ट्वेल्व पेयर ऑफ रिब्स होते हैं, ठीक है, पसलियाँ जिसको हम कहते हैं। ये जो रिब मसल्स होते हैं, हैं इसको हम इंटरकोस्टल मसल्स कहते हैं। इसमें हमारी बेली के ऊपर एक डोम शेप स्ट्रक्चर होता है, गुंबद नुमा स्ट्रक्चर होता है, थिक मस्कुलर स्ट्रक्चर होता है। मस्कुलर स्ट्रक्चर मैंने आगे बताया जो कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन कर सकता हो, उसको हमने डायाफ्राम का नाम दे दिया, ठीक है। ये बेसिकली हमारे लेरिंग्स के बिलो प्रेजेंट होता है, ठीक है, लंग्स के बिलो प्रेजेंट होता है, ठीक है। अब हमारे पास दो लंग्स होते हैं ना, एक लेफ्ट लंग और एक राइट लंग। जो लेफ़्ट लंग लंग होता है वो हमारे पास स्मॉलर होता है और उसमें दो लोब्स होते हैं। और जो राइट लंग्स लंग होता है वो हमारे पास बिगर होता है और इसमें दो इसमें दो नहीं, तीन लोब्स होते हैं। ये इनमें डिफरेंस भी है कि राइट लंग और लेफ़्ट लंग में कौन सा क्या फ़र्क है, ठीक है।
अदीला हमने वो रिकॉर्डिंग तो नहीं की थी उनकी असाइनमेंट बनाई।
ठीक है, अब कोई भी डिफरेंस आ जाए लेफ़्ट लंग का या राइट लंग का तो ये एक स्मॉलर होता है और इसमें ए, ए, और लेफ़्ट में दो लोब्स प्रेजेंट होते हैं, राइट में बिगर भी होता है और थ्री लोब्स प्रेजेंट होते हैं। और इसमें क्या होता है, स्पॉन्जी टाइप, ये ये बेसिकली स्पॉन्जी और इलास्टिक ऑर्गन होता है, ठीक है, जो लचकदार ऑर्गन कह लो और कुछ वो स्पॉन्जी तो आपने बर्तनों वाली देखी होगी, वो वाली भी ठीक, उस उसी को कह सकते हैं, ठीक है। लंग्स हैं, इसमें बहुत सारी ब्लड वेसल्स होती हैं। ये बेसिकली ब्लड वेसल्स जो होती हैं ये आगे ब्रांचेस बनाती हैं और पल्मोनरी वे आर्टरीज और वेन बना देती है। और मैंने आपको आर्टरी, पल्मोनरी आर्टरी और सिंपल आर्टरी का का भी बता दिया है, पल्मोनरी वेन और, और सिंपल वेन का भी मैंने आप लोग को पहले ही एयर पैसेज वे में बता दिया था, ठीक है। अब जो है लंग को भी किसी ने क्लोज़ करना है ना, हर एक की मेम्ब्रेन होती है, तो लंग्स भी वो एक को भी कवर किया होता है मेम्ब्रेन ने, जिसको हमने आउटर और इनर प्लूरल मेम्ब्रेन कहते हैं, ठीक है। अब आउटर जो अबव होगी और जो इनर जो उसके बिलो होगी। अब इन आउटर और इनर के मिड में एक फ्लूइड प्रेजेंट होता है, एक लिक्विड प्रेजेंट होता है जिस होता है। इसको बेसिकली ये क्यों होता है, क्यों मतलब मेम्ब्रेन इसमें क्यों इनक्लोज की होती है, क्योंकि ये लुब्रिकेशन प्रोवाइड करता है कि जब भी कभी भी हमने सांस लेना होगा, जब भी कोई हमने हार्ड एक्टिविटी करनी होगी तो हमें एक्सपेंडिंग और कॉन्ट्रैक्शन की एबिलिटी ज़रूर आने मतलब हेल्प होती है, मूवमेंट ज़रूर करनी पड़ती है लंग में, इसलिए ये जो है आ, मतलब फ्लूइड रखा गया। अब ये आप लोग डायग्राम देखें इसकी लंग की, तो ये एक राइट लंग है, एक लेफ़्ट लंग है। ये इसका डाई डाइसेक्शन निकाल के देखें तो ये हमारे पास जो है ये लंग टिश्यूज़ हैं, ये हमारे पास फ्लूइड है, एक इनर मेम्ब्रेन है, ये आउटर है और ये जो है इनर मेम्ब्रेन है, ठीक है। ये हमारे पास है लंग का स्ट्रक्चर। इस तरह से जो है हमारी जो humans हैं वो एयर पैसेज वे के थ्रू और लंग्स के थ्रू जो है वो Gaseous exchange करते हैं और ये बेस्ट मेथड है, ठीक है। ये इसीलिए तो humans को हाईली क्वालिफाइड किया गया है। humans में हमने एनिमल्स की बात भी की थी और बेसिकली humans क्या हैं, ये भी सोशल एनिमल्स ही हैं, ठीक है। ओके, अगर इसमें से कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट्स में ज़ाहिर कर दीजिएगा। Thank you very much.